जय हिंद दोस्तों, तो हाजिर हूं मैं आपके सामने आज लेकर के लिए आया हूं आपके लिए वन लाइनर्स का ही MS EXCEL के, ठीक है। तो आज हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, MS EXCEL के खूब ढेर सारे वन लाइनर्स, ठीक है। और ये मेरा, आप जैसा कि देख रहे होंगे, ये मेरा क्या है, पार्ट थ्री, यानी वन लाइनर्स का ही मोस्ट इंपॉर्टेंट वन लाइनर्स का ये क्या है, पार्ट नंबर थ्री। वन लाइनर्स के ही पार्ट सेकंड और पार्ट फर्स्ट हमारे इस वीडियो के बाद आप चाहें तो हमारे चैनल पर जा करके आप उसको देख सकते हैं और वहां पर जितने भी वन लाइनर्स बताए गए हैं वो जो टॉप, जो जिस टॉपिक के हैं और ये जिस टॉपिक के हैं, ये हम लोग की पूरी गारंटी है हंड्रेड एंड वन परसेंट की कि अगर आप इन्हीं वन लाइनर्स को प्रिपेयर कर लिए तो आपके UPPCL ASSISTANT ACCOUNTANT के जो एग्जामिनेशन अभी होने वाले हैं उनमें इन्हीं वन लाइनर्स में से आपको उन्हीं टॉपिक्स के वही पॉइंट्स मिलेंगे जो हम आप लोग को पढ़ाएंगे, ठीक है। तो प्लीज़ मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि जा करके पार्ट नंबर सेकंड और पार्ट नंबर फर्स्ट को ज़रूर से देखिएगा, बट इस वीडियो को देखने के बाद, और इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर से देखिएगा। वीडियो थोड़ी सी लंबी हो सकती है और आपके लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल भी है, ठीक है। तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि ज़रूर से आप इसको लास्ट तक देखें और अपने साथ एक कॉपी और पेन को लेकर के बैठा करिए ताकि आपको जो भी इंपॉर्टेंट लगे। वैसे तो हम लोग, अ, ऐसा कुछ देते नहीं है जो कि इंपॉर्टेंट हो ही ना, लेकिन फिर भी अगर आपको ऐसा लगता है कि ये आपके हिसाब से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है तो प्लीज़ उसको नोट डाउन अपने पास अपनी कॉपी में ज़रूर से कर लिया करिए। तो चलिए फिर बिना टाइम गवाए हुए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैं शिवांश सर आपका, आप जुड़े हैं Mission With Aakash के साथ। तो चलिए आज का वीडियो हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले आप लोग देख पा रहे होंगे कि आज हम लोग पास टोटल वन लाइनर्स कितने हैं, फोर्टी फाइव, ठीक है। यानी कि आज हम लोग टोटल कितने वन लाइनर्स पढ़ेंगे, फोर्टी फाइव। और इन्हीं वन लाइनर्स में आपके वन लाइनर्स के साथ साथ क्या है, शॉर्टकट्स भी हैं, ठीक है। यानी फोर्टी फाइव टोटल वन लाइनर्स में आपको कुछ पॉइंट्स आपके वन लाइनर्स के लिए होंगे और कुछ पॉइंट्स आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट शॉर्टकट्स के लिए होंगे, ठीक है। तो चलिए फिर आज के अपने फर्स्ट वन लाइनर की तरफ चलते हैं। तो आज का जो हमारा पहला वन लाइनर है वो हमसे बोल रहा है, ये देखिए एक्सेल के बारे में है, ठीक है। यहां पर जितना भी आप लोग पढ़ेंगे वो सारा का सारा क्या होगा, MICROSOFT EXCEL के बारे में, ठीक। तो देखिए, the intersection of rows and columns are called cells. देखिए, जैसा कि आप लोग अगर MICROSOFT EXCEL की शीट को आप लोग देखे ही होंगे, मुझे उम्मीद है, तो उसमें क्या होती है, ऐसे एक शीट होती है जिसमें बहुत ढेर सारे ऐसे रोज और कॉलम्स बने होते हैं, ठीक है। और ये हमारी क्या होती है, ये जो होते हैं ये हमारे सेल्स होते हैं। ये एक सेल, ये एक सेल, ये एक सेल, ऐसे करके ये क्या है, सेल है। अब देखिए इस पॉइंट पर हमसे क्या बोल रहा है, यहां पर आपको ये जो सेल्स होती हैं इनके बारे में बताया है कि the intersection of rows and columns are called cells. Hindi में पढ़ें, पंक्तियों और स्तंभों के प्रतिच्छेदन को सेल कहा जाता है, ठीक है।
तो देखिए यहाँ पर देखिए ये हो गई हमारी रो और ये हो गई हमारा कॉलम। तो जहां पर ये एक बार इंटरसेक्ट करेगा वो क्या हो जाएगा हमारा एक सेल, उसी तरह ये भी एक सेल, उसी तरह ये भी एक सेल, ठीक है। इसी तरह मतलब ये जितने ब्लॉक्स बने हुए हैं इनको हम लोग क्या बोलते हैं MICROSOFT EXCEL में सेल्स, ठीक है। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं पॉइंट नंबर सेकंड की तरफ। पॉइंट नंबर सेकंड क्या बोल रहा है, the maximum number of rows supported in Excel 2007 worksheet is 1048576, यानी कि 10,48,576। एक्सेल 2007 वर्कशीट में आ, समर्थित पंक्तियों की अधिकतम संख्या 1048576 है, ठीक है, यानी कि 10,48,000 और 576। तो देखिए जैसा कि आप लोग देख रहे होंगे वर्कशीट मैंने ऊपर बनाई हुई थी, ये हमारी वर्कशीट है, ठीक है, ये क्या है हमारी वर्कशीट है। तो इस वर्कशीट में नंबर ऑफ रोज यानी कि जो हमारी एक आपको एक और वर्कशीट बना करके दिखाता हूँ, ये हमारी क्या प्रिपेयर हो गई है एक वर्कशीट, ठीक है। ये हमारी जो वर्कशीट है इसमें जो ये चीज़ है नंबर ऑफ रोज, ठीक है, ये ये जो नंबर ऑफ रोज है, ये नंबर ऑफ रोज कितनी होती है एक्सेल 2007 में, ध्यान से वर्जन जरूर से देख लीजिएगा। एक्सेल 2007 में नंबर ऑफ रोज कितनी होती है 1048576, ठीक, यानी कि 10,48,576। हिंदी में अगर देखें तो एक्सेल 2007 वर्कशीट में समर्थित पंक्तियां, ठीक है, यानी पंक्तियां मतलब ये चीज आपकी, और इतनी ये जो पंक्तियां होती हैं इस पंक्ति में कितनी वर्कशीट कितनी पंक्तियां होती हैं टोटल 1048576, यानी 10,48,576, ठीक। इस नंबर को जरूर में ध्यान से रखिएगा कि 1048576 यानी 10,48,576, और ये किस वर्जन के लिए है एक्सेल 2007। अब देखिए सिमिलरली हमारा जो थर्ड पॉइंट है वो क्या बोल रहा है, the maximum number of columns. अब देखो यहाँ पर जैसे मान लो ये हमारी वर्कशीट है, ठीक है, ये क्या है हमारी एक वर्कशीट हुई, ये हमारी वर्कशीट है। इस वर्कशीट में ये जो होता है ये चीज हॉरिजॉन्टल वाला, हॉरिजॉन्टल वाले को हम लोग बोलते हैं रो, और जो ये वर्टिकल वाला है इसको क्या बोलेंगे हम लोग कॉलम, ठीक है। तो ये जो कॉलम होता है ये कॉलम एक्सेल 2007 पर कितना होता है, एक्सेल 2007 में ये जो कॉलम होता है ये कितने होते हैं 16384, ठीक है। टोटल कॉलम कितने होंगे 16384, ठीक है ना। इस चीज को जरूर से ध्यान में रखिएगा। कॉलम्स कितने होते हैं, रोज कितने होती हैं, रोज कितनी होती हैं 1048576 और कॉलम्स कितने होते हैं 16384, ठीक है। और किस वर्जन में, एक्सेल 2007 के वर्जन में, ध्यान से देखिएगा सारी चीजें, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं पॉइंट नंबर फोर्थ की तरफ। पॉइंट फोर्थ हमसे बोल रहा है the default extension of Microsoft Excel 2003 Save file is dot X L S, यानी MICROSOFT EXCEL 2003 सेव फाइल का डिफॉल्ट एक्सटेंशन डॉट XLS होता है। ठीक है, देखो अभी जो हमारा MICROSOFT EXCEL 2003 है, ठीक है, 2003 जो है उसमें जो हमारा डिफॉल्ट एक्सटेंशन है, जो डिफॉल्ट एक्सटेंशन मतलब समझ रहे होंगे आप लोग कि एक्सेल की जो फाइल है वो जब सेव होती है तो उसके लास्ट में क्या चीज़ होता है जो शो करता है कि ये एक्सेल की फाइल है। ठीक है, या किसी भी सॉफ्टवेयर का मतलब हर एक सॉफ्टवेयर का अपना अपना अलग अलग एक्सटेंशन होता है। ठीक है, उस एक्सटेंशन में क्या होता है कि वो ये दिखाता है कि वो किस सॉफ्टवेयर से वो फाइल बिलोंग करती है। ठीक है, तो MICROSOFT EXCEL 2003 का डिफॉल्ट एक्सटेंशन क्या है, डॉट XLS। ठीक है, इसका डिफॉल्ट एक्सटेंशन क्या है, डॉट XLX। लेकिन ये किस चीज के लिए है, MICROSOFT EXCEL 2003 के लिए। ये जरूर वर्जन जरूर से ध्यान में रखिएगा। ठीक है, वर्जन जरूर से देखिए, करंट में जो चल रहा है वो चल रहा है आपका विंडोज 10 में। विंडोज 10 आपका देखिए, विंडोज 10 में आप मेरे को कमेंट करके बताइएगा, वैसे तो ये चीज सभी लोग जानते हैं, मुझे पता है, लेकिन फिर भी एज अ रिमाइंडर आप कमेंट करके जरूर से बताइएगा कि क्या होता है विंडोज 10 के जो एक्सेल है उसमें उसका एक्सटेंशन क्या है। ठीक है, यानी कि विंडोज 10 का जो एक्सेल है उसका एक्सटेंशन क्या है, जो सेव फाइल का एक्सटेंशन है उसका एक्सटेंशन क्या होता है। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं फिफ्थ पॉइंट की तरफ। फिफ्थ पॉइंट हमसे क्या बोल रहा है, VBA यानी visual basic for applications in MS Excel was used from Excel 5 version. यानी MS EXCEL में VBA application के लिए विजुअल बेसिक एक्सेल 5 वर्जन से इस्तेमाल किया गया था। अब देखिए यहां पर सबसे पहले तो एक चीज आप लोग ध्यान में रख लीजिए, फुल फॉर्म। ठीक है, VBA का फुल फॉर्म क्या है, विजुअल बेसिक फॉर एप्लीकेशन। अब अब इस फुल फॉर्म में भी देखना भाई कि VBA सबका फर्स्ट लेटर, V visual का, बेसिक का और एप्लीकेशन का, लेकिन यहाँ पर फॉर का कुछ नहीं इसने लिया हुआ। ठीक है, तो ये फॉर्मूला आपको याद करना पड़ेगा कि VBA का फुल फॉर्म क्या होता है, विजुअल बेसिक फॉर एप्लीकेशंस। ठीक है ना। अब विजुअल बेसिक VBA अगर कहूं मैं तो VBA MS EXCEL में एक्सेल 5 वर्जन से इसने शुरू किया था लाना। ठीक है, यानी क्वेश्चन में ये पूछा गया कि VBA किस वर्जन से आना शुरू हुआ था MS EXCEL में, तो किस वर्जन से आना शुरू हुआ था, एक्सेल 5 से। ठीक है, अब या तो ये भी पूछ सकता है कि एक्सेल 5 वर्जन में नॉर्मल उसके पहले एम एस मतलब एक्सेल 5 का जो एक्सेल 5 वर्जन जो आया और जो उसके पहले जो वर्जन्स आ रहे थे उसमें मेन क्या डिफरेंस था। ठीक है, तो उसमें मेजर डिफरेंस इसी का था, किसका था, VBA यानी विजुअल बेसिक फॉर एप्लीकेशंस। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं पॉइंट नंबर 6 की तरफ। पॉइंट 6 हमसे क्या बोल रहा है, total number of characters that a cell contain is 32767, यानी एक सेल में वर्णों की कुल संख्या 32767 है।
अब देखिएगा, जैसे कि ये हमारी वर्कशीट है, ठीक है, ये हमारी वर्कशीट, ये हमारे बनाए कॉलम्स, ये हमारी बन गई रोज। अब ये जो हमारी जो सेल्स हैं डिफरेंट डिफरेंट, ये जो सेल है, ये जो सेल है, ये जो सेल है, अब ये सिक्स्थ पॉइंट हमको ये बता रहा है कि मान लेते हैं ये वाली सेल में, ये जो हमारी ये, ये वाली जो सेल है, इस सेल में टोटल कितने कैरेक्टर्स को हम लोग फिल कर सकते हैं, यानी उसमें कितना कैरेक्टर कंटेन किया जा सकता है, यानी उसको कितना डाला जा सकता है, ठीक है। तो कितना डाला जा सकता है, 32767। कितना डाला जा सकता है, 32767। इस, इस एक सेल में 32,767 कैरेक्टर्स को हम लोग कंटेन करा सकते हैं, यानी इतने कैरेक्टर्स हम लोग इसमें लिख सकते हैं, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं सेवेंथ पॉइंट की तरफ। सेवेंथ पॉइंट हमसे क्या बोल रहा है, F11 फंक्शन की generates a bar graph from the values entered in Excel. यानी कि हिंदी में इसको एक बार पढ़ा जाए कि F11 फंक्शन की एक्सेल में दर्ज किए गए मानों से एक बार ग्राफ उत्पन्न करती है। देखो जैसे हमारा जो एक्सेल की ये शीट थी, ठीक है, ये हमारी एक्सेल की शीट थी, इस एक्सेल की शीट में हमने ढेर सारे न्यूमेरिकल वैल्यू भर रखी है, ठीक है, इसमें ढेर सारी न्यूमेरिकल वैल्यू भर रखी है और हम F11 प्रेस करते हैं, ठीक है, हमने F11 डायरेक्टली क्या करा, प्रेस कर दिया। तो F11 फंक्शन की जो होती है वो क्या करती है, एक बार ग्राफ बना देती है। क्या बना देती है, बार ग्राफ। यानी F11 एक्सेल की में दर्ज किए गए मानों से एक बार ग्राफ उत्पन्न करती है, ठीक है। क्या कर देती है, ये एक बार ग्राफ बना देती है हमारे लिए, ठीक है ना। अब आगे बढ़ते हैं पॉइंट नंबर 8 की तरफ। देखो यहाँ पर, अ, जो अपना ये सेवन्थ वाला पॉइंट था, इसमें F11 मेजर है, ठीक है। F11 को जरूर से आप लोग ध्यान में रखेंगे कि F11 का वर्क क्या होता है, वो होता है एक बार ग्राफ बनाना। कहाँ से, बार ग्राफ के लिए जो वैल्यूज होंगी वो उसी की जो आपने एक्सेल की जो सेल्स पर आपने, अ, जो आपने वैल्यूज डाल रखी हैं उन्हीं से वो क्या करेगा, एक बार ग्राफ को जनरेट कर देगा। अब देखो ये जो तुम्हारा एट्थ पॉइंट है भाई, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है, ये क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इसमें बहुत अच्छी चीज बताई है कि all formulas in MS Excel should start with is equals to sign, ठीक है, यानी MS EXCEL में सभी फॉर्मूले इज इक्वल्स टू साइन से शुरू होने चाहिए। देखो अगर हमारे पास जो एक्सेल की ये शीट है और इस एक्सेल की शीट पर हम चाहते हैं कि किसी भी, अ, सेल्स को, मतलब मान लिया यहाँ से लेकर के यहाँ, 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 इन तीनों सेल्स को डायरेक्टली ऐड कर दिया जाए, ठीक है। तो यहाँ पर जो हम फॉर्मूला लिखेंगे, इस सेल पर जो हम लोग फॉर्मूला लिखेंगे उसमें फॉर्मूला लिखने से पहले हमें इज इक्वल्स टू लगाना पड़ेगा। क्या लगाना पड़ेगा, इज इक्वल्स टू, यानी ये वाला जो सिंबल होता है इसका सिंबल हमें लगाना पड़ेगा, तभी एक्सेल किसी, अ, कैरेक्टर को या तुमने जो फॉर्मूला एंटर किया उसको वो समझता है। विदाउट इज इक्वल्स टू, अगर हम इज इक्वल्स टू को नहीं लगाते हैं तो एक्सेल एक एज अ नॉर्मल कैरेक्टर ही उसको रीड करेगा, ठीक है, नॉर्मल कैरेक्टर ही उसको रीड करेगा। जब तक तुम इज इक्वल्स टू नहीं लगा देते, जब तक इज इक्वल्स टू नहीं लगेगा तब तक जो हमारा एक्सेल है वो उसको एज अ नॉर्मल कैरेक्टर ही लेगा। इसीलिए साफ-साफ लिखा गया है कि MS EXCEL में सभी फॉर्मूले, सभी फॉर्मूले इज इक्वल्स टू साइन से शुरू होने चाहिए। All formulas in MS Excel should start with is equals to sign, ठीक है। बहुत अच्छे से समझा रहा हूं, बहुत अच्छे से समझना, कोई भी कंफ्यूजन हो जरूर से कमेंट में पूछ लिया करो, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं पॉइंट नंबर 9 पर। पॉइंट 9 हमसे बोल रहा है if A one is displayed in name box then it indicates first column by A and first row by 1। देखो इस चीज को, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है भाई, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इसमें तुमसे साफ साफ बता रहा है, जैसे हमारे जो एक्सेल शीट होती है उस एक्सेल शीट पर जैसे कि आप लोगों ने ऊपर पढ़ा कि 1048576 क्या होती है हमारी, और, अ, अपने पास इतनी सारी जब ये चीजें जो होने लगती है, या जब सेल्स फॉर्म होने लगती हैं, तो वहां पर अगर हमको किसी एक सेल का उस एड्रेस को जानना है, यानी सेल एड्रेस को जानना है, ठीक है, तो सेल एड्रेस जानने के लिए हमारे एक्सेल में एक चीज होती है जिसको बोलते हैं एड्रेस बार। वो ऊपर की तरफ होती है, ऐसे करके होता है, बहुत छोटा सा होता है, यहाँ तो मैंने काफी बड़ा बनाया हुआ है आपको दिखाने के लिए। ये यहाँ पर क्या होता है, किसी भी सेल का, जैसे मान लेते हैं अगर कोई भी हमारी सेल है, ये ऐसे करके सेल हमारी, मान लेते हैं ये वाली जो सेल है, इस सेल पर जैसे ही हम क्लिक करेंगे यहाँ पर इस सेल का क्या दिखाने लगेगा, एड्रेस दिखाने लगेगा, ठीक है। एड्रेस मतलब कि अब अगर इस वाली सेल की जगह हमने यहाँ वाली सेल चूज करी, ठीक है, ये फर्स्ट वाली एकदम सेल चूज करी, तो यहाँ पर क्या दिखाएगा, ए वन दिखाएगा, ठीक है, क्या दिखाएगा, एड्रेस बार में ए वन दिखाएगा। और उस ए वन का मतलब क्या होगा, ध्यान से देखिएगा, if A one is develop is displayed in name box. अब देखिए इसी को एड्रेस बार भी कहते हैं और इसी को नेम बॉक्स भी कहते हैं, ठीक है, तो दोनों चीजें हैं। तो अगर ए वन नेम बॉक्स में दिखा रहा है देन इट इंडिकेट्स, तब ये क्या इंडिकेट करेगा कि फर्स्ट कॉलम बाय ए, देखो ए की, इस ए की फर्स्ट कॉलम, ठीक है, कहाँ गया, first column by A and first row by 1, ठीक है, और रोज में फर्स्ट रो, ठीक है, फर्स्ट रो, तो एक ये हो गया, एक ये हो गया, जहां पे इंटरसेक्ट कर रहे हैं यानी ये वाली रो, ठीक है, तो ये वाला सेल, सॉरी ये वाला सेल होगा हमारा मेन, मतलब यहां पर हम अभी हैं। उसी तरह यहां पर जो नंबर होगा सबसे पहले वो यहाँ की, आपके यहाँ पे सबसे पहले आपको कॉलम दिखाएगा और उसके बाद उसकी रो दिखाएगा, ठीक है, तो कॉलम इनटू रो के मैच में होता है, ठीक है, यानी ए वन अगर है, जैसे मान लेते हैं ए वन अगर लिखा है तो ए क्या दिखा रहा है, ए आपके कॉलम को दिखा रहा है, ठीक है, ए आपके कॉलम को दिखा रहा है और वन किसको दिखा रहा है, रो को दिखा रहा है, ठीक है, कॉलम और रो को ध्यान से समझ लीजिएगा, ठीक है। और अगर इसी तरह मान लेते हैं कभी हमको बी सेवन दिखा दिया, क्या दिखा दिया, बी सेवन, तो बी सेवन का मतलब क्या है, बी वाला कॉलम, ठीक है, बी वाला कॉलम और सेवन वाला रो, ठीक है, क्या है, बी वाला कॉलम है और सेवन वाला रो है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं पॉइंट नंबर 9 पर। पॉइंट नाइन हमसे, अच्छा पॉइंट नाइन तो बता ही रहा था, अब नेक्स्ट चलते हैं टेंथ पॉइंट पर। टेंथ पॉइंट क्या बोल रहा है, in 1987 Microsoft released the first version of Excel for Windows version. बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है भाई, स्टार स्टार बना लो इसमें, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, और जो बनाते हो वो सब बना लो इस सिंबल पे, ठीक है। इस पॉइंट पर क्या बोल रहा है कि 1987 में माइक्रोसॉफ्ट ने विंडोज संस्करण के लिए एक्सेल का पहला संस्करण जारी किया, ठीक है। यानी कि 1987 में, 1987 में माइक्रोसॉफ्ट ने क्या किया था, माइक्रोसॉफ्ट ने first version of Excel for Windows version, Windows के साथ लगाने के लिए फर्स्ट वर्जन ऑफ एक्सेल निकाला था। कब? 1987 में, ठीक है ना। ध्यान से पढ़ लीजिएगा, 1987 में माइक्रोसॉफ्ट ने विंडोज संस्करण के लिए एक्सेल का पहला संस्करण जारी किया था, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं इलेवेंथ पॉइंट पर। इलेवेंथ पॉइंट हमसे क्या बोल रहा है, in Excel sphere type of chart is not available, यानी कि एक्सेल में स्फीयर प्रकार का चार्ट उपलब्ध नहीं होता है। देखो ये उसकी तुम्हारी एक्सेल के बारे में तुम्हारी कैरेक्टरिस्टिक्स बता रहा है, ठीक है। क्या बता रहा है? कैरेक्टरिस्टिक्स बता रहा है। तो ये भी एक तरह से कह सकते हैं कि ये इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अप्रॉक्स हर टाइप के चार्ट्स आपके अवेलेबल होते हैं एक्सेल पर, ठीक है ना। एक्सेल पर चार्ट्स अवेलेबल होते हैं, बट कौन सा अभी यहाँ पर, अब मैंने बोला ना हर टाइप्स के, लेकिन पूरे टाइप्स के तो बोला नहीं, ऑल टाइप्स के तो बोला नहीं, ठीक है। तो इसीलिए यहाँ पर sphere, sphere type of chart जो होता है वो एक्सेल में अवेलेबल नहीं होता, ठीक है। स्फीयर टाइप ऑफ चार्ट जो होता है वो एक्सेल में अवेलेबल नहीं होता है। तो ध्यान से समझिएगा, इसको लिख लीजिएगा बल्कि कॉपी पर कि sphere type of chart is not available in Excel, ठीक है ना। अब नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट क्या बोल रहा है, ट्वेल्थ पॉइंट हमसे बोल रहा है left alignment is applied by default when some text is entered in a cell in a worksheet of Microsoft Excel. Hindi में क्या बोल रहा है, लेफ्ट अलाइनमेंट डिफॉल्ट रूप से तब लागू होता है जब माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल की वर्कशीट की सेल में कुछ टेक्स्ट एंटर किया जाता है, ठीक है। यानी कि देखिए ध्यान से समझिएगा इसको, मान लेते हैं ये हमारी है एक्सेल की वर्कशीट, ठीक है, ये हमारी क्या है, एक्सेल की वर्कशीट। इस वर्कशीट पर जैसे ये हमारी ढेर सारी सेल्स भी बन गई अब, ठीक है, ये हमारी एक्सेल की वर्कशीट है, इसमें ढेर सारी सेल्स वगैरह भी हैं, ठीक है। अब इसमें अगर जैसे ही हम लोग कुछ भी टाइप करेंगे, ठीक है, इसमें हम लोगों ने कुछ भी टाइप किया, ठीक है ना, कुछ भी अगर हम लोग टाइप करेंगे, मान लेते हैं कि हमने इस सेल पर, इस सेल पर, इस वाली पे हमने क्या किया, टाइप किया कुछ भी, तो टाइप जब कर लेंगे और टाइप करने के बाद जब कहीं और टाइप करेंगे, मान लेते हैं यहाँ टाइप किया, तो ये यहाँ पर जितना कैरेक्टर्स होगा वो सारे के सारे किधर आ जाएंगे, आपके लेफ्ट की तरफ, किधर आ जाएंगे, लेफ्ट की तरफ। और अगर फिर से समझते हैं, अगर मैंने उसी तरह इस वाले सेल को चूज करा, किस वाले को, इस वाले को, ठीक है, यानी इस वाले को सेल को चूज करा और इसमें हमने कुछ भी टाइप किया, ठीक, इसमें जैसे ही हम लोग टाइप करेंगे तब तक तो ठीक रहेगा, लेकिन जैसे ही टाइप करके हमने इसके बाद कहीं और मान लेते हैं यहाँ क्लिक किया, तो यहाँ क्लिक करने के बाद यहाँ का जितना मैटर होगा वो सारा का सारा लेफ्ट की तरफ शिफ्ट हो जाएगा, ठीक है। तो यही बोल रहा है कि लेफ्ट अलाइनमेंट, ठीक है, left alignment is applied by default, ठीक, यानी कि जो लेफ्ट अलाइनमेंट होता है वो डिफॉल्ट रूप से लागू हो रहता है, ठीक है।
और ये देखने को कब मिलता है, जैसे ही हम MICROSOFT EXCEL की वर्कशीट के सेल में कुछ भी किया जाए या कुछ भी लिखा जाए तब हमको ये दिख जाता है, ठीक है। अब चलते हैं नेक्स्ट थर्टींथ पॉइंट पर। अच्छा देखो, अब यहाँ पर ध्यान से समझना, तुम्हारे जितने भी वन लाइनर्स थे एक्सेल से रिलेटेड, ठीक है, एक्सेल से रिलेटेड जितने भी वन लाइनर्स थे वो यहाँ पर क्या हो रहे हैं, समाप्त हो गए, ठीक है। यहाँ पर क्या हो गए, समाप्त हो गए जितने भी तुम्हारे इंपॉर्टेंट वन लाइनर्स थे। देखो एक्सेल बेसिकली क्या होता है, एक्सेल तुम्हारे एक तरह से कह सकते हैं इंफॉर्मेशन के लिए है, ठीक है। इंफॉर्मेशन यानी वैल्यूज वाली जो इंफॉर्मेशन होती है उनको दिखाने के लिए हम किस प्रोग्राम का यूज़ करते हैं, किस सॉफ्टवेयर का यूज़ करते हैं या फिर किस एप्लीकेशन का यूज़ करते हैं, उसको बोलते हैं MICROSOFT EXCEL, ठीक है। उसको क्या बोलेंगे, MICROSOFT EXCEL, ठीक है ना। अब यहाँ पर तुम्हारे जो ट्वेल्थ मतलब ट्वेल्थ तक तुम्हारे वन लाइनर्स जितने थे वो कवर अप हो चुके हैं। यहाँ के बाद हम लोग क्या पढ़ेंगे, MS EXCEL के शॉर्टकट्स, ठीक है। MS EXCEL के शॉर्टकट्स जो हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, क्योंकि अभी यहाँ पर तुम देखोगे कि जो तुम्हारा एम एस वर्ड था, अगर आ, मतलब अगर आपने मेरी पुरानी वाली वीडियो देखी होगी, यानी कि जो पार्ट सेकंड था मेरा, उसको उसमें मैंने एम एस वर्ड के बारे में बताया है, ठीक है। तो अगर आपने नहीं देखी है तो उसको जाकर के देखिए, और जो लोग देखे हैं उनको यहाँ पर same formula but different work, ये चीज आपको देखने को मिलेगी। फॉर्मूला सेम होगा, शॉर्टकट सेम होगा, बट उसका जो काम होगा, जो उसका वर्क होगा वो क्या होगा, वो डिफरेंट होगा, ठीक है। किसकी कंपैरिजन में, एमएस वर्ड की कंपैरिजन में, ठीक। तो अब यहां से हम लोग चलते हैं फॉर्मूला की तरफ, ठीक है। तो फॉर्मूले कहने का मतलब शॉर्टकट्स की तरफ, ठीक है। तो शॉर्टकट्स क्या क्या है, आप सबसे पहले अपने पास थर्टींथ वाला है, देखो F2। देखो यहां से तुम्हें कुछ आ, कुछ मिलेंगे आपको, जो फॉर्मूले होंगे वो जो शॉर्टकट्स होंगे वो आपके फंक्शनल कीज के हैं, ठीक है। तो फंक्शनल कीज के जितने भी शॉर्टकट्स हैं, चाहे वो एम एस वर्ड हो, चाहे वो MS EXCEL हो, चाहे वो एम एस, देखिए यहाँ पर तो हम लोग MS EXCEL पढ़ रहे हैं, एम एस वर्ड की जो वीडियो थी उसमें भी मैंने आपको फंक्शनल कीज के काफ़ी शॉर्टकट्स बताए हुए हैं, ठीक है। तो उसको भी जरूर से आप लोग प्रिपेयर कर लीजिएगा, और इसमें भी फंक्शनल कीज के जो शॉर्टकट्स हैं, ठीक, उनको भी जरूर से आप लोग प्रिपेयर कर लीजिएगा, ठीक है। अब F2 देखो, F2 में F2 क्या करता है, एडिट द सिलेक्टेड सेल, ठीक। F2 क्या करेगा, चयनित सेल को संपादित करें। देखो जैसे कि ये हमारी है वर्कशीट, ठीक है, ये क्या है हमारी, ये हमारी हो गई एक वर्कशीट हो गई। इस वर्कशीट पर मान लेते हैं यहाँ पर ऑलरेडी कुछ लिखा है, ठीक है, इस ऑलरेडी कुछ लिखा है। अब जैसे ही हम इस पर क्लिक, कुछ भी क्लिक करेंगे इसको एडिट करने के लिए, जैसे ही हमने क्लिक किया और कुछ भी दबा दिया, ठीक है, कोई भी मतलब कीबोर्ड में से कोई भी की प्रेस कर दी, एच प्रेस कर दिया, ए प्रेस कर दिया, एस प्रेस कर दिया, कुछ भी प्रेस कर दिया, तो जैसे ही हम लोग उसको प्रेस करेंगे तो प्रेस करने के बाद हमको दिखेगा क्या कि उसमें जितना भी लिखा हुआ था वो सब क्या हो गया, इरेज हो गया, ऑटोमेटिक वो क्या हो जाएगा, इरेज हो जाएगा, ठीक है। तो अब ये चीज ना हो, ठीक है, इरेज ना हो और जो लिखा है उसी में से हमें थोड़ा सा अगर एडिट करना है या उसी को थोड़ा सा मॉडिफाई करना है तो उसके लिए हम लोग किस की का यूज करते हैं, वो होता है F2 की, ठीक है। F2 क्या करेगा, हमको एडिट करने के लिए दे देगा सिलेक्टेड सेल में, यानी इस सेल को अगर हमने सिलेक्ट कर रखा है और यहाँ पर अगर हम F2 press कर देंगे तो जो पहले से लिखा हुआ है वो भी लिखा रहेगा, प्लस जो हम उसमें एडिट करना चाहते हैं वो भी हम एडिट कर लेंगे, ठीक है। तो ये होता है F2 का वर्क। अब चलते हैं F5 की तरफ। F5 हमसे क्या बोलता है, go to a specific cell, यानी एक विशिष्ट सेल पर जाएं। जैसे ही हम लोग F5 press करेंगे हमसे ये पूछेगा सिस्टम कि हम किस सेल पर जाना चाहते हैं और कैसे जाएंगे। अगर हमें जाना है तो सेम टू सेम ऊपर जैसे मैंने आपको बताया था A1, A1, A1 अगर डाल दिया तो क्या होगा, ये क्या है हमारा कॉलम है, ये क्या है हमारा रो है, ठीक है। तो अगर हमने A1 डाला तो वो हमको F5, जब F5 press करने के बाद हमने A1 डाला, उस A1 जब एंटर किया तो हमको डायरेक्ट वो कहाँ ले जाएगा, हमको डायरेक्ट वो ले जाएगा आपके इसी सेल पर, A1 वाली सेल पर। सिमिलरली अगर हमने कभी भी डाल दिया, अगर हमने कभी भी D8 डाल दिया, D8 अगर हम डाल देंगे तो D8 यानी कि देखो ये होता है A, ये होता है B, ये होगा C, ये होगा D, ठीक है। तो D कॉलम के एट्थ रो में, यानी first second third fourth fifth sixth seventh eighth assume करते हैं यहां तक है शीट, तो यहां तक अगर शीट है तो लगभग लगभग वो हमको कहां ले जाएगा, यहां पर, ठीक है, डी वाले कॉलम के एट्थ रो पर, ठीक है। ये क्या होता है, कॉलम होता है, ये क्या होता है, रो होता है, ठीक है, ये क्या होता है, रो होता है। बात को बहुत ध्यान से समझिएगा, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, देखो F2 का समझ में आ गया ना, एडिट करने के लिए देता है हमको, और F5 हमको क्या बोलता है, स्पेसिफिक सेल पर अगर हमें जाना है तो उसके एड्रेस के थ्रू, अगर हमें सेल एड्रेस पता हुआ है तो उसके एड्रेस के थ्रू हम लोग जा सकते हैं। अब आगे बढ़ते हैं F7 की तरफ। F7 हमसे क्या बोल रहा है, F7 जो होता है वो हमको किस चीज के लिए यूज करता है, spell check selected text and और डॉक्यूमेंट, चयनित टेक्स्ट और या दस्तावेज की वर्तनी जांचें। अगर हमें स्पेल चेक करना है, अगर हमने कोई भी इंफॉर्मेशन भर रखी है हमारे एक्सेल की शीट पर और अगर हमें इसमें स्पेल चेक कराना है, वहां पर हम क्या प्रेस करेंगे, F7, ठीक है। अब नेक्स्ट चलते हैं F11। F11 हमसे क्या, F11 अगर हमें डायरेक्ट प्रेस कर दिया तो हमारे पास इसी, इसी शीट में, हमारी जो शीट है, इस शीट पर हम क्या कर लेंगे, एक चार्ट बना सकते हैं, ठीक है। F11 अगर हमने डायरेक्ट प्रेस किया तो हमारे पास डायरेक्ट चार्ट बनाने का ऑप्शन खुल करके आ जाता है, ठीक है। Next control plus shift plus semicolon. देखो यहां पर मैंने लिख रखा है कि इसको क्या बोलते हैं, ठीक है। जैसे ये डॉट होता है और उसके नीचे हल्का सा कॉमा लगा होता है, तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, सेमीकॉलन बोलते हैं, ठीक है। तो अब यहां पर देखो control plus shift plus semicolon, ठीक, control plus shift plus semicolon, ठीक। ये क्या करेगा, एंटर द करंट टाइम, वर्तमान समय दर्ज करें। अब देखो यहां पर समझना, एमएस वर्ड पर इसका फॉर्मूला दूसरा था, ठीक है ना, करंट टाइम को एंटर करने का फॉर्मूला दूसरा था। अगर आप वीडियो को नहीं देखें एमएस वर्ड की तो यार प्लीज जा करके एमएस वर्ड की वीडियो को आप लोग देख लेना, जरूर से एमएस वर्ड की वीडियो को देख लेना, तब आपको डिफरेंस समझ में आएगा, वरना पेपर में कंफ्यूजन होगा, ठीक है। वीडियोस को देखो, उसको याद करो, उसको लिखो, तब जाकर के तुम्हारा प्रिपरेशन कंप्लीट होगा। Control plus shift plus semicolon, वर्तमान समय दर्ज करें, ठीक है। देखो यहां पर यह चीज याद रखना कि किसमें कौन सा होता है। एमएस वर्ड में करंट टाइम को एंटर कराने का फॉर्मूला दूसरा था, एक्सेल में करंट टाइम को एंटर कराने का फॉर्मूला दूसरा है। ध्यान में रखना इस चीज को प्लीज, बहुत रिक्वेस्ट कर रहा हूं। अब देखो यहां पर तुमने क्या एंटर करा लिया, यहां पर तुमने अपना टाइम को एंटर करा लिया, ठीक है। यहां पर क्या एंटर हो गया, टाइम। अब एटीन्थ पॉइंट तुमसे क्या बोल रहा है कि एंटर द करंट डेट, यहां पर तुम क्या एंटर करोगे, करंट डेट को एंटर करोगे, ठीक है। याद रखना किसको एंटर करोगे, करंट डेट को, ठीक है, वर्तमान तिथि, तिथि को अब तुम एंटर करोगे। तो टाइम को एंटर करने के लिए control plus shift plus semicolon, और अगर तुम्हें डेट को एंटर करना है तो सिर्फ कंट्रोल प्लस सेमीकॉलन, शिफ्ट की जरूरत नहीं है, ठीक है, याद रखना। और इसको बोलते क्या है, सेमीकॉलन बोलते हैं, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं नाइनटीन्थ पॉइंट पर। नाइनटीन्थ पॉइंट हमसे क्या बोल रहा है, alt plus shift plus one, alt plus shift plus one insert new worksheet, यानी ऑल्ट प्लस शिफ्ट प्लस वन नई वर्कशीट डालें। जैसा कि आप लोग जानते हैं एक्सेल पर डिफॉल्ट, डिफॉल्ट से आपको तीन वर्कशीट मिलती है। कितनी वर्कशीट मिलती है, तीन वर्कशीट आपको मिलती है डिफॉल्ट, ठीक है। तीन वर्कशीट आपको कैसे मिलेगी, डिफॉल्ट। अगर आपको न्यू वर्कशीट चाहिए, ठीक है, अगर आपको क्या चाहिए, न्यू वर्कशीट चाहिए, तो आप लोग क्या कर सकते हैं, इस न्यू वर्कशीट को लाने के लिए आप लोग शॉर्टकट यूज करिए alt plus shift plus F one, alt plus shift plus F one के लिए अगर हम लोग alt plus shift plus F one press करते हैं तो हमारे पास एक नई वर्कशीट आ जाएगी, ठीक है। यानी इन तीन के अलावा अगर हम चाहते हैं एक और, तो वो हमारे पास फोर हो जाएगी, फिफ्थ हो जाएगी, सिक्स्थ हो जाएगी, या जो जिस नंबर पर भी है उसके नेक्स्ट नंबर पर हमारे पास एक नई वर्कशीट ओपन होकर के आ जाएगी, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा ट्वेंटियथ पॉइंट। ट्वेंटियथ पॉइंट हमसे क्या बोल रहा है, shift plus F three, open the Excel formula window, ठीक। हिंदी में एक बार पढ़ लें, shift plus F three Excel formula window खोलें। देखो यार, अब जैसा कि मैंने आपको बताया कि एक्सेल पर यूजुअली, ठीक है, यूजुअली हम लोग वैल्यूज के साथ ही खेलते कूदते हैं, ठीक है, यानी वैल्यूज इसमें हम लोग यूजुअली फिल करते हैं, ठीक है। तो अब अगर हम वैल्यूज फिल कर रहे हैं तो ऑब्वियस सी बात है भाई कि कभी ना कभी उसको टोटल करना होगा, कभी ना कभी हमको उसमें से एवरेज निकालना होगा, कभी ना कभी हमको उसमें से परसेंटेज निकालना होगा। तो एक्सेल में इन सारी चीज़ों का जो अपना जो फॉर्मूला होता है वो थोड़ा सा डिफरेंट होता है, ठीक है, थोड़ा सा, ठीक है।
अब उस डिफरेंस को समझने के लिए या उस डिफरेंस को अगर हमें फॉर्मूले डायरेक्ट देखने हैं तो उसके लिए हम लोग क्या प्रेस करेंगे, शिफ्ट प्लस एफ थ्री को प्रेस करेंगे। किसको प्रेस करेंगे, शिफ्ट प्लस एफ थ्री। अच्छा, उससे होगा क्या, ये होगा कि एक्सेल के फॉर्मूला विंडो तुम्हारे सामने खुल जाएगी। एक्सेल की तुम्हारे पास तुम्हारे सामने फॉर्मूला विंडो ओपन होकर के आ जाएगी, ठीक है। तो ध्यान से समझ लीजिएगा इस चीज को, शिफ्ट प्लस एफ थ्री से हमारे पास एक्सेल की फॉर्मूला विंडो ओपन होकर के आ जाती है। यहां पर हमारे पास एक्सेल से रिलेटेड जितने भी फॉर्मूलाज होते हैं वो सारे के सारे मौजूद होते हैं। अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट पर। नेक्स्ट पॉइंट हमसे क्या बोल रहा है, ट्वेंटी फर्स्ट, कंट्रोल प्लस ए। अरे ऑब्वियस बात है, सभी को पता होगा, select all contents of a worksheet, यानी कंट्रोल प्लस ए वर्कशीट के सभी सामग्री का चयन करें। अगर हमें सारे कंटेंट को सिलेक्ट करना है तो वो किससे होगा, कंट्रोल प्लस ए से। ट्वेंटी एट, ट्वेंटी सेकंड पॉइंट हमसे बोल रहा है कंट्रोल प्लस बी, यानी bold the highlighted selection. Bold highlighted selection यानी कि अगर हमें कोई भी सिलेक्शन है, ठीक है, कोई भी सिलेक्टेड वर्ड है और अगर हमें उसको हाईलाइट करना है तो हम लोग उसको बोल्ड करते हैं और उसके लिए शॉर्टकट क्या होता है, कंट्रोल प्लस बी, ठीक है। नेक्स्ट है control plus I. Control plus I क्या होता है भाई, सभी को पता है, इटैलिसाइज द हाईलाइटेड सिलेक्शन, यानी अगर हमने किसी भी टेक्स्ट को सिलेक्ट कर रखा है और कंट्रोल प्लस आई प्रेस करते हैं तो वहां पर वो क्या हो जाएगा, इटैलिक, यानी कि हल्का सा स्लैंट, यानी कि हल्का सा तिरछा हो जाएगा, ठीक है। अगर एल ऐसे लिखा है और इसको हमने सिलेक्ट करके कंट्रोल प्लस आई प्रेस किया तो ये हल्का सा ऐसे सा हो जाएगा, यानी तिरछा सा हो जाएगा, ठीक है। तो इस चीज को समझ लीजिएगा। अब आगे बढ़ते हैं ट्वेंटी फोर्थ पॉइंट पर। ट्वेंटी फोर्थ पॉइंट हमसे क्या बोल रहा है, कंट्रोल प्लस सी, यानी कॉपी सिलेक्टेड टेक्स्ट, ठीक है। कंट्रोल प्लस सी भी सभी लोगों को पता होगा कि चयनित टेक्स्ट को कॉपी करें। अगर हमें किसी भी टेक्स्ट को कॉपी करना है तो वहां पर हम क्या कर सकते हैं, कंट्रोल प्लस सी। नेक्स्ट है twenty fifth point, control plus V, यानी कंट्रोल प्लस वी पेस्ट। भाई ऑब्वियस सी बात है, ये भी सभी को पता होगा, कॉपी किया हुआ है और इसको पेस्ट करना है तो हम क्या करेंगे, कंट्रोल प्लस वी, ठीक। नेक्स्ट है अपना ट्वेंटी सिक्स पॉइंट है, वो है control plus D. Control plus D क्या होता है, याद रखना है, इसको फिल करना। किसी भी सेल पर अगर हमें कुछ भी फिल करना है तो कंट्रोल प्लस डी भी यूज हम लोग कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद है control plus K, insert the link और हाइपर लिंक। कंट्रोल प्लस के क्या होता है, लिंक या हाइपर लिंक को अगर हमें डालना है तो वहां पर हम लोग किस चीज का यूज करेंगे, कंट्रोल प्लस के। भाई साहब इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये, ठीक है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये। कंट्रोल प्लस के से क्या होता है, इंपॉर्टेंट, भाई बार बार बोल रहा हूं इंपॉर्टेंट है, स्टार स्टार सब बना लेना, ठीक है, क्योंकि इससे हम लोग लिंक और हाइपर लिंक दोनों इंसर्ट करा सकते हैं। हाइपर लिंक किसी भी फाइल्स की तरफ जाने के लिए होता है और लिंक तो पता ही है तुम लोगों को, ठीक है। तो अब आगे बढ़ते हैं ट्वेंटी एट्थ पॉइंट पर। ट्वेंटी एट्थ पॉइंट हमसे क्या बोल रहा है, कंट्रोल प्लस एफ। भाई ये देखो, अब ये एम एस वर्ड की तरह है, ठीक है, एफ जी और एच, ठीक है। एफ हो गया तुम्हारा 29 पॉइंट जी और 38 पॉइंट एच, ये तीनों क्या है तुम्हारा सेम टू सेम है, किसकी तरह, एम एस वर्ड की तरह, ठीक है। एम एस वर्ड की तरह तुम्हारा ये सेम है। कंट्रोल प्लस एफ से भी क्या होता है, फाइंड और रिप्लेस के ऑप्शन ओपन होकर के आते हैं, मतलब फाइंड और रिप्लेस का डायलॉग बॉक्स ओपन होकर के आता है।
जी क्या है, ओपन गो टू ऑप्शन, ठीक है। मैंने आप लोग को पहले ही बताया था एम एस वर्ड वाले वीडियो में कि find, replace and go to, ये जो तीनों चीज होती हैं ये एक ही डायलॉग बॉक्स में ओपन होकर के आती हैं, ये तीनों एक ही डायलॉग बॉक्स में ओपन होकर के आती हैं, ठीक है। तो इस चीज को ध्यान में रख लीजिएगा कि फाइंड, रिप्लेस और गो टू क्या होता है, एक ही डायलॉग बॉक्स में ओपन होकर के आता है। तो अगर हम कंट्रोल एफ प्रेस करते हैं तो वहां से भी हमारे पास यही डायलॉग बॉक्स ओपन होगा, कंट्रोल जी प्रेस करते हैं तो यही डायलॉग बॉक्स ओपन होगा, कंट्रोल एच प्रेस करते हैं तो यही डायलॉग बॉक्स ओपन होकर के आता है। बस सबका काम अलग अलग होता है, ठीक है। जैसे कंट्रोल एफ का क्या होता है, किसी भी अगर हमें कोई भी लेटर है उसको हमें फाइंड करना है तो फाइंड और रिप्लेस करना है, तो फिर मतलब उसको हमने फाइंड किया, एच को मान लेते हैं हमको एच लेटर को फाइंड आउट करना था और उसको रिप्लेस करना था जी से, ठीक है। तो हमने एच लेटर को फाइंड आउट किया और उसके बाद उसके रिप्लेस वाले कॉलम में लिख दिया जी, ठीक। तो सारी जगह आपका जितना बड़े बड़ी डॉक्यूमेंट होगा वो उसमें जहां जहां एच होगा उसकी जगह क्या आ जाएगा, जी। उसी तरह कंट्रोल प्लस गो टू। अब अगर हमें पता है कि यार हमारे डॉक्यूमेंट में हमारे पास कोई भी नाम है, ठीक है, वो नाम हमारे पास एक बार लिखा हुआ है, ठीक है, वो नाम हमारे पास क्या है, एक नाम जरूर से लिखा हुआ है, ठीक। तो वहां पर हम लोग क्या करेंगे, वहां पर हम क्या करेंगे, कंट्रोल प्लस जी प्रेस किया, ठीक है, और वहां पर सीधा गो टू के ऑप्शन पर वो नाम डाल देंगे, ठीक है। वो नाम डालने के बाद वो डायरेक्टली हमको जहां पर वो नाम होगा वहां तक हमको ले जाएगा। नेक्स्ट है कंट्रोल एच। कंट्रोल एच देखो भाई ये एकदम सेम टू सेम इसकी तरह, कंट्रोल एफ की तरह, open find and replace, find करो और रिप्लेस करो किसी भी एक वर्ड से या जिससे भी आप रिप्लेस करना चाहते हो उससे। अब देखो कंट्रोल यू, भाई कंट्रोल यू भी बहुत कॉमन है, underline highlighted selected selection, highlight किए गए चयन को रेखांकित करें। अगर हमारे पास कुछ भी लिखा हुआ है, मान लेते हैं A B C D E ये लिखा हुआ है और हमने इसको सिलेक्ट करके कंट्रोल यू प्रेस किया तो हमारे पास ऐसे करके एक लाइन सामने खिंच जाएगी उसके नीचे मतलब, ठीक। उसके बाद क्या है, अंडरलाइन हो जाएगी, मतलब ये चीज समझ लेना, ठीक। उसके बाद क्या है, control plus five, control plus five क्या करता है भाई, देखो इंपॉर्टेंट है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये डिफरेंट है थोड़ा फॉर्मूला, ठीक है, शॉर्टकट ये थोड़ा क्या है डिफरेंट है, कंट्रोल प्लस फाइव, ठीक। इसमें क्या करता है, strike through highlighted selection, strike through करता है, मतलब स्ट्राइक थ्रू हाईलाइटेड सिलेक्शन किया गया चयन, ठीक है। अब देखो जैसे फिर से एग्जांपल लेते हैं ए बी सी डी और ई का, मान लेते हैं ये लिखा हुआ था, हमने कंट्रोल प्लस फाइव प्रेस किया तो ये क्या करेगा, इसको स्ट्राइक थ्रू कर देगा, यानी बीच से ऐसे एक लाइन खींच देगा हल्की सी, ठीक है। ये क्या करेगा, हल्की सी बीच से एक लाइन खींच देगा, ठीक। कुछ भी लिखा हो उसमें से बीच से हल्की सी एक लाइन खींचने को क्या बोलते हैं, स्ट्राइक थ्रू, ठीक। अब उसके बाद क्या है, thirty three point control O, control O क्या करेगा भाई, ओपन ऑप्शंस, ठीक है। मतलब ये क्या करता है कि आ, हमारा जो ऑप्शन मतलब ओपन कर देगा ओपन के ऑप्शंस को, ठीक है। मतलब अगर कोई फाइल ऑलरेडी बनी है तो वो हम कहाँ से ओपन कर सकते हैं, यहाँ से कंट्रोल ओ के थ्रू हम लोग ओपन कर सकते हैं, ठीक। नेक्स्ट है कंट्रोल एन। कंट्रोल एन क्या करता है, control N open new document, ठीक है, ये हमारे न्यू डॉक्यूमेंट को ओपन करता है, ठीक है। ध्यान से देख लेना, न्यू वर्कशीट अलग है, न्यू डॉक्यूमेंट अलग है। न्यू वर्कशीट मतलब उसी डॉक्यूमेंट में एक और वर्कशीट ऐड करना, और न्यू डॉक्यूमेंट मतलब एकदम से पूरा पूरा नया डॉक्यूमेंट को ओपन करना, ठीक है। नेक्स्ट है हमारे पास, देखो कंट्रोल ओ रिपीट हो गया, ठीक है, कंट्रोल ओ क्या हो गया, रिपीट हो गया, कंट्रोल ओ ओपन ऑप्शंस, ठीक है भाई, ओपन के ऑप्शंस को ये ओपन करता है, ठीक। कंट्रोल पी, कंट्रोल पी तो भाई सभी लोगों को पता है, ओपन प्रिंट डायलॉग बॉक्स, ठीक है ना, यानी प्रिंट के डायलॉग बॉक्स को ओपन करने को हम लोग क्या बोलते हैं, कंट्रोल पी। उसके बाद थर्टी सेवन है कंट्रोल एस, भाई ऑब्वियस सी बात है सेव करना, ये भी सभी को पता होगा, ठीक है। कंट्रोल एस अगर हम, हम कोई डॉक्यूमेंट बना रहे हैं तो उस पर हम लोग जैसे ही कंट्रोल एस करते हैं वो हमारे पास क्या हो जाता है, सेव हो जाता है, ठीक। नेक्स्ट है कंट्रोल जेड। कंट्रोल जेड क्या होता है भाई, अभी भाई जग जाहिर है एकदम, अंडू लास्ट एक्शन, यानी अंतिम क्रिया को पूर्ववत करना, ठीक है। यानी कि जब भी जो भी एक्शन हमने लास्ट टाइम लिया हुआ था, ठीक है, जो भी एक्शन, यानी कि अगर हमने लास्ट बार एच लिख दिया तो उसमें अगर हम कंट्रोल जेड कर देंगे तो वो क्या होगा, अंडू हो जाएगा, यानी एच वहां से हट जाएगा, ठीक है। या फिर हमने कोई भी काम गलती से कर दिया है, ठीक है, तो वो कंट्रोल जेड करने से क्या होगा, अंडू हो जाएगा, यानी वो फिर से पहले जैसा हो जाएगा। नेक्स्ट है thirty ninth point, control plus F nine. ये देखो, ये तुम्हारे यहाँ से जितने भी फंक्शनल कीज के देखो ये फॉर्मूलेज हैं, सारे फंक्शनल की के फॉर्मूले हैं, ये सारे क्या है तुम्हारे लिए इंपॉर्टेंट है, ध्यान से समझना। Control plus F nine minimise current window, यानी वर्तमान विंडो को छोटा करना। अगर हमें जो प्रेजेंट में सामने विंडो खुली है एक्सेल की, अगर हम उसे मिनिमाइज करना चाहते हैं तो हम क्या प्रेस करें, कंट्रोल प्लस एफ नाइन, ठीक है, तो वो क्या हो जाएगा, मिनिमाइज हो जाएगा, ठीक है। बहुत अच्छे अच्छे शॉर्टकट्स हैं, लोगों को नहीं पता होते हैं, बट आप लोग याद कर लीजिएगा, ठीक। F10 क्या होता है, control plus F ten maximise currently selected window, यानी वर्तमान में चयनित विंडो को अधिकतम करें। अगर हमने लास्ट टाइम एक्सेल की विंडो को मिनिमाइज कर दिया है या रिस्टोर डाउन पर है, ठीक है, रिस्टोर डाउन पर है हमारी एक्सेल की वर्कशीट और उसे हम मैक्सिमाइज करना चाहते हैं, तो हम क्या यूज करेंगे, कंट्रोल प्लस एफ टेन, ठीक है। चलो अब आगे बढ़ते हैं, control plus F six. Control plus F six क्या है, control plus F six switch between open workbooks, यानी कि खुली कार्य पुस्तकों के बीच स्विच करें। अगर हमारे पास जो एक्सेल की वर्कबुक है वो खुली हुई है कई ढेर सारी, और हमें एक बुक से दूसरी बुक, दूसरी बुक से तीसरी बुक पे मूव करना है, ठीक है, स्विच करना है, तो उस स्विच करने के लिए हम लोग किस शॉर्टकट का यूज करेंगे, वो होगा कंट्रोल प्लस एफ सिक्स। अब आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट है हमारे पास control plus tab. Control plus tab क्या होता है, move between two or more open Excel files, यानी दो या दो से अधिक खुली एक्सेल फाइलों के बीच जाएं, ले जाएं, ठीक है। अब जैसे मान लेते हैं हमारे पास अब ऊपर क्या था, वर्कबुक थी, ठीक है। यहां पर देखो क्या है, यहां पर हमारे पास है डिफरेंट डिफरेंट वर्कबुक्स, और यहां पर हमारे पास क्या है, एक्सेल की फाइल्स हैं, ठीक, अलग अलग फाइल्स हैं हमारे पास, ठीक है। एक्सेल की डिफरेंट डिफरेंट क्या है, फाइल्स पे ही हैं हम लोग। अगर हमें एक्सेल की डिफरेंट डिफरेंट फाइल्स पे मूव करना है तो उसके लिए उसके लिए सबसे सही चीज क्या है, उसके लिए सबसे शॉर्टकट क्या है, कंट्रोल प्लस टैब, ठीक है। कंट्रोल प्लस टैब के थ्रू हम लोग डिफरेंट डिफरेंट एक्सेल की फाइल्स में मूव कर सकते हैं, एक्सेल की फाइल्स में हम लोग स्विच कर सकते हैं, ठीक। नेक्स्ट है हमारे पास कंट्रोल प्लस स्पेस। देखो ये दो शॉर्टकट जो है बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, कई बार मैं रिपीट होते हुए देखा हूं, ठीक है, ठीक, ये वाला शॉर्टकट और ये वाला शॉर्टकट, ठीक, कई बार पूछ लेता है, ठीक है। ध्यान से देखना, अगर हम लोग कंट्रोल प्लस स्पेस को प्रेस करते हैं तो ये पूरे के पूरे कॉलम को सिलेक्ट करता है, ठीक है। यानी कि ये हमारी हो गई एक्सेल की एक वर्कबुक, ठीक, ये एक्सेल की हमारे पास एक वर्कशीट हो गई, ठीक है। इस शीट पर हमने यहां पर अपना कर्सर रखा हुआ है, ठीक, यहां पर मतलब ये सेल सिलेक्टेड है और यहां पर हमने आ करके कंट्रोल प्लस स्पेस प्रेस कर दिया, ठीक। कंट्रोल प्लस स्पेस जैसे ही प्रेस करेंगे तब क्या हो जाएगा, ये पूरी की पूरी कॉलम को सिलेक्ट कर लेगा। ये जितनी कॉलम जहां तक मतलब इसमें डॉक्यूमेंट कुछ भी लिखा होगा वहां तक ये क्या करेगा, सिलेक्ट कर लेगा। उसी तरीके से अगर हम लोग शिफ्ट प्लस स्पेस देख लेना, यहाँ कंट्रोल है और यहाँ शिफ्ट है, अगर हम लोग शिफ्ट प्लस स्पेस प्रेस करते हैं, मान लेते हैं हमने यहाँ पर अपने यहाँ ये वाली सेल हमने सिलेक्ट कर रखी, ठीक, यहाँ पर आने के बाद हमने शिफ्ट प्लस स्पेस प्रेस कर दिया तो ये पूरी की पूरी रो को सिलेक्ट कर लेगा जहां तक कोई भी इंफॉर्मेशन फिल आउट होगी, ठीक है। तो ये चीजें होती है डिफरेंस, तो छोटा सा डिफरेंस है लेकिन ध्यान से समझ लीजिएगा। पूरी पूरी कॉलम को अगर हमें सिलेक्ट करना है, पूरी पूरी कॉलम, पूरी पूरी कॉलम को अगर हमें सिलेक्ट करना है तो हम उसके लिए कंट्रोल प्लस स्पेस प्रेस करेंगे, और अगर हमें पूरी पूरी रो को सिलेक्ट करना है तो उसके लिए हम लोग शिफ्ट प्लस स्पेस प्रेस करेंगे, ठीक है, ध्यान से समझ लीजिएगा, ठीक। नेक्स्ट है, नेक्स्ट हमारे पास क्या है, अब देखो भैया बहुत एक्सेल पढ़ लिए, अब क्या करेंगे, इसको क्लोज कर देंगे, ठीक। देखो क्लोज करने का भी शॉर्टकट है, अगर आपको तुरंत क्लोज करना है, है ना। आज काफी हम लोगों ने एक्सेल के बारे में पढ़ा। देखो विंडो जो अपने पास उसकी थी, जो हमने वन लाइनर भी बनाया था उसका एम एस वर्ड का, वो लंबा गया था। क्यों? क्योंकि उसमें प्रैक्टिकल ज्यादा नहीं होता, उसमें आप ज्यादातर थ्योरीज होती हैं, ठीक है, उसमें ज्यादातर क्या है, थ्योरीज हैं। अब ये थोड़ी शॉर्ट वीडियो इसीलिए है क्योंकि भाई देखो एक्सेल जो होता है ये एक वर्किंग प्रोग्राम है, इसमें प्रैक्टिकल नॉलेज आपको होनी चाहिए ज्यादा से ज्यादा, ठीक है, कि कैसे आप फॉर्मूलेज को हैंडल करते हैं, कैसे आप शॉर्टकट को यूज करते हैं, ठीक है, कैसे डिफरेंट डिफरेंट सेल्स पर आप अगर एक ही इंफॉर्मेशन को डिफरेंट डिफरेंट सेल पर लानी है लगातार तो उसके लिए कहां पर सिलेक्ट करके ड्रैग किया जाता है माउस को, तो ये सारी चीजें आपको नॉलेज तभी आएगी जब आप इसका प्रैक्टिकल करोगे, ठीक है, ठीक है, तो प्रैक्टिकल करना पड़ेगा आपको फिलहाल। चलिए अभी फिलहाल हमने एक्सेल बहुत पढ़ लिया भैया, अब हम इसको क्लोज करने वाले हैं। क्लोज करने के लिए भी अपना जो शॉर्टकट है वो क्या है, कंट्रोल प्लस डब्ल्यू। इसका शॉर्टकट क्या है, control plus W. Control plus W क्या करेगा, क्लोज द डॉक्यूमेंट, यानी दस्तावेज बंद कर देगा। तो चलिए फिर आज की वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूं आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपने एम एस वर्ड की वीडियो नहीं देखी है तो भाइयों मित्रों जाओ जल्दी से जरूर से देख लेना उसको, वीडियो को, बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत अच्छी वीडियो है। ठीक है, एम एस वर्ड का पूरा का पूरा आपको उसमें इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। चलिए फिर वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।